स्वागत है दोस्तों। तो आज बात करेंगे कोर डाओ में क्या डेवलपमेंट हुई है, क्या ट्वीट आया है, क्या न्यूज़ है उसके बारे में जो उन्होंने डाला है कि कोर ब्रिज लॉन्च हो रहा है, लॉन्च हुआ है, लाइव हुआ है, उसके बारे में चर्चा करेंगे। उसका फायदा हम माइनर्स को क्या होगा, उनका मीडियम पोस्ट में क्या आया है, बीएससी न्यूज़ ने ये न्यूज़ कैसे कवर की है, इसके बारे में हम लोग जानकारी लेंगे। और avive वर्ल्ड जिन्हों जिसमें हमने अभी रिसेंटली माइनिंग चालू की है, ये इतना फास्ट क्यों ग्रो हो रहा है और इसका अगला पोटेंशियल क्या है, इतना पोटेंशियल क्यों है avive वर्ल्ड में, इसके बारे में चर्चा करेंगे। और जो गलतियां बिटकॉइन के बारे में की थी लोगों ने शुरुआत में, वो गलतियां हम नहीं करेंगे। कोर के बारे में ये गलतियां हम कभी नहीं करेंगे। इन सब के बारे में आज की वीडियो में पूरे डिटेल्स में कवर किया जाएगा। जो लोग चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। स्वागत है आप सबका मेरा channel U crypto, the world of crypto, the world of free mining app. तो देखो, कोर डाओ में ये ट्वीट आया था एक चार पांच घंटे पहले, पहले ये ट्वीट आया था, तो उसको पहले देख लेते हैं हम। Core bridge connectivity will vastly improve DeFi on Core, decentralized finance on Core. For official Core bridge and layer zero information, check out our most recent Medium post. तो मीडियम पोस्ट भी चाहिए और ये कोर ब्रिज आ रहा है, कनेक्टिविटी आ रहा है, इसकी जानकारी लीजिए। ये इन्होंने पोस्ट डाला था, तो मीडियम पे भी जाएंगे हम फिर से बाद में, उसके बारे में बता देता हूँ। तो ये ब्रिज आ रहा है, ये इन्होंने बता दिया था। उसके बाद में लेयर जीरो ने ट्वीट किया है, एक्चुअली रीट्वीट किया है। तो रीट्वीट क्या किया है उन्होंने, the CoreDAO bridge on layer zero just went live. तो ये अब लाइव हो चुका है। तो ये ब्रिज क्या है, इसका फायदा हम माइनर्स को क्या है। अब आप बोलेंगे यार ब्रिज से हमें माइनर्स को क्या फायदा होगा, हमारे जो कोर्स है उसका क्या होगा क्या नहीं होगा, इन सब का डिटेल्स दे देता हूँ। CoreDAO is leveraging layer zero to bring assets into ecosystem and connect with the world of dApps, decentralized apps. तो सबके साथ अब ये कोर डाओ कनेक्ट होने जा रहा है। तो ये हमारे लिए बहुत फायदेमंद होती है। ये एक वीडियो इन्होंने डाला है, उसको शेयर किया था, ये पार्ट इंपॉर्टेंट है तो ये देख लेना। With Core Bridge powered by Layer Zero app, new users can seamlessly and permissionlessly, बिना कोई दिक्कत के, बिना कोई परमिशन के अब ये कोर नेटवर्क ज्वाइन कर सकते हैं। कौन ज्वाइन कर सकते हैं? अलग ब्लॉकचेन्स, समझ गए, अलग blockchain. Time to build, time to onboard, Core is rising, Core आगे बढ़ रहा है। ये इन्होंने कोर ब्रिज के पूरे डिटेल्स दिए हैं, एक वीडियो डाला है उसमें पूरा दिखता है। पावर वाले Core zero supported assets, USDT, USDC with Core connected chains, कौन से कौन से चेन कनेक्टेड है, BNB और इथेरियम। तो कोर ब्रिज हो गया है। तो ये कोर ब्रिज क्या है, आप बोलेंगे यार ये कोर ब्रिज क्या है, इसकी पूरे डिटेल्स यहाँ पर इन्होंने मीडियम पोस्ट में उन्होंने डाल रखी है। तो अभी इसमें जो जो लिखा है वो मैंने आपको बता दिया है, फिर से रीड नहीं करता। कोर ब्रिज मतलब ब्रिज, अपना जो नॉर्मल ब्रिज होता है, मतलब हम एक नदी जा रही है या समुंदर है तो दो आइलैंड को जो कनेक्ट करते हैं वो ब्रिज डालते हैं ना, वैसा ही ये ब्रिज है। ऐसे ही इस ब्रिज को देख लेना, मतलब एक ब्लॉकचेन है तो एक ब्लॉकचेन की दूसरे ब्लॉकचेन से कनेक्ट करना। फिलहाल हम लोग क्या करते हैं अभी समझो, कोर ब्लॉकचेन में जो भी चीजें हम ट्रांसफर कर सकते हैं, जैसे बहुत सारे कॉइन्स आए हैं, आपने देखा होगा, core Shiba, core Inu, K core, S core, core boy, ये बहुत सारे कॉइन्स है। तो ये कोर ब्लॉकचेन में ही ट्रांसफर होते हैं, यहाँ से वहां लेकर जा सकते हैं हम, समझ गए ना ये सब। तो ये वही पार्ट है। तो अभी देखो मैं आपके लिए एक एक्सप्लेनेशन के लिए दिखा देता हूँ। अगर हम यहाँ पर चले जाते हैं कोर के मार्केट कैप पर, तो ये एक्सप्लोरर देखो, यहाँ पर एक ही ब्लॉकचेन है। हम इसे क्लिक करते हैं तो हमारा ये ब्लॉकचेन खुल जाएगा। ये ब्लॉकचेन कौन सा है? हमारा कोर डाओ का ब्लॉकचेन है। यहाँ पर हम हमारी कोर की प्राइस देख सकते हैं, लेटेस्ट ब्लॉक देख सकते हैं, कोर मार्केट कैप देख सकते हैं, सर्कुलेटिंग सप्लाई देख सकते हैं, एक्टिव वैलेट एड्रेस कितने हैं वो देख सकते हैं। वैसे ही अलग अलग ब्लॉकचेन्स होते हैं। तो उसका एग्जांपल देखो आपके सामने, ये ये यूएसडीटी कॉइन है, समझो। तो अभी इसका एक्सप्लोरर्स देखो कितने ब्लॉकचेन्स है, इथेरियम स्कैन है, सोलाना स्कैम है, tron स्कैन है, बीएससी स्कैन है, फैंटम स्कैन है। तो ये अलग अलग ब्लॉकचेन है ये सब। तो इनको कनेक्ट करने का काम ये करता है। तो कोर ब्रिज आया है, तो अभी इससे क्या होगा कि इन्वेस्टर्स ज्यादा आएंगे कोर की तरफ। जिन लोगों का पैसा दूसरे ब्लॉकचेन्स में है क्या है, तो वो यहाँ पर थोड़ा इन्वेस्ट करने को हच हिचकिचाते हैं। तो अब इस ब्रिज की वजह से बहुत सारे इन्वेस्टर्स यहाँ पर ज्वाइन हो सकते हैं। ये बहुत बड़ी न्यूज़ है ये ब्लॉकचेन की, इसीलिए तो बीएससी न्यूज़ ने कवर किया है ये न्यूज़। वही न्यूज़ है, CoreDAO partners with LayerZero for blockchain interoperability. तो वही न्यूज़ है, वही सब बताया है बीएससी न्यूज़ ने। बीएससी न्यूज़ ऐसे ही किसी की शेयर नहीं करता, किसी की न्यूज़ शेयर नहीं करता, क्योंकि ये बहुत बड़ा धमाका करने वाला है, पोटेंशियल डेवलप करने वाला है, इसका इकोसिस्टम बढ़ने वाला है दोस्तों। दोस्तों ये बिल्कुल इसे बेचने की गलती मत करना। जिस किसी के पास कोर है होल्ड करके रखना बहुत ज़रूरी है। शुरुआत के दिनों में बिटकॉइन के बारे में भी लोगों का ऐसा ही था, अविश्वास था, लोगों ने इस पर विश्वास नहीं रखा था। अरे पाँच पाँच बिटकॉइन मिलते हैं लोगों को, फाइव बिटकॉइंस पर डे। लोगों ने पिज्जा के लिए बेच दिया। ये कि देखो एक न्यूज़ है हमारे पास, ये न्यूज़ है बाईस मई दो हज़ार दस की है। हाँ, इस लड़के ने, इस आदमी ने, बिटकॉइन प्रोग्रामर था हैंसेस करके, इसने ट्विटर पे या किस पे तो पोस्ट डाल दी थी कि मुझे पिज्जा खरीदना है, मेरे पास बिटकॉइन है, कोई आकर ले सकता है तो लीजिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये उसने पिज्जा भेज दिया, डेट भी दिया इसने, I just want to report that I successfully traded, मतलब इसको आनंद हुआ, दस हजार बिटकॉइन दिया और उसने पिज्जा खरीदा, उसने उसके फैमिली के साथ फोटो शेयर किया है। तो ये गलतियां हम नहीं करेंगे। बिटकॉइन के हैश बढ़ रहे हैं, डेलीगेट्स बढ़ रहे हैं, स्टेकिंग बढ़ रहे हैं, कोर कॉइन का पोटेंशियल डेवलप हो रहा है, इकोसिस्टम डेवलप हो रहा है। अब ब्रिजिंग के बाद भी और डेवलप होगा। तो ब्रिजिंग क्या होता है ये देखो यहाँ पर दिखा देता हूँ। यहाँ पर हम क्लिक करते हो तो हमें ये ब्रिजिंग पर लेकर जाएगा। तो ये ब्रिजिंग सिस्टम है, देखो ये कोरडाओ का ब्रिजिंग है, गो टू ट्रांसफर है, इसके चेन्स दिख रहे हैं आपको, इथेरियम, BNB और कोर, ये तीनों चेन्स दिख रहे हैं आप। यहाँ पर आप जाते हैं ब्रिज क्या करना है तो देखो यहाँ पर क्लिक करते ही हम हमारे कोर कहीं से भी दूसरे चेन में लेकर जा सकते हैं। इथेरियम है, इथेरियम से हम BNB लेकर जाना चाहते हो तो BNB में लेकर जा सकते हैं। समझ गए, ये अलग अलग चेन्स में हम हमारे कॉइन्स लेकर जा सकते हैं। तो ये होता है ब्रिजिंग। ब्रिजिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, समझ गए दोस्तों। तो जो लोग न्यूली ज्वाइन हुए हैं तो रेफरिंग कर लेना, आपका रेफरिंग बढ़ा लेना, और जो लोग रिसेंटली ज्वाइन हुए आपका पावर बढ़ा लेना। आपका पावर हंड्रेड के होगा तो हंड्रेड एंड थर्टी के कर लेना। कैसे करना है, गिफ्ट कार्ड पे क्लिक करना है, यूज बेनिफिट्स करना है और ये कोड डाल देना है। ये कोड डालते ही आपकी पावर बढ़ जाती है। ठीक है, ये बात थी कोरडाओ के बारे में। अब वाई वर्ल्ड में क्या न्यूज आई है वो देख लेते हैं। अब वाई वर्ल्ड देखो कितने फास्ट ग्रो हो रहा है, हंड्रेड एंड सिक्सटी के फॉलोअर्स हो चुके हैं भैया। पंद्रह मार्च को चालू हुआ हुआ ये ऐप है, आप लोगों ने अभी तक ज्वाइन नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, तुरंत आज ही ज्वाइन कर लीजिए। बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत फास्ट ग्रोइंग ऐप है ये, समझ गए ना, बहुत फास्ट ग्रोइंग ऐप है। इन्होंने एक ही ट्वीट डाला है लेकिन कितना फायदेमंद और कितना इसमें पोटेंशियल है इस न्यूज में देखिए। In the centralised world the rich always gets richer, जो अमीर है वही लोग अमीर होते हैं। सेंट्रलाइज वर्ल्ड मतलब बैंकिंग वगैरह क्षेत्र जो है ना, ये देखो यहाँ पर लिखा है बैंक्स आर पॉन्जी स्कीम्स, तो बैंकिंग वगैरह में जो अमीर है वही लोग अमीर बनते हैं। वो मुहावरा है ना जो हम लोगों ने बहुत बार सुना है, राजा का बेटा ही राजा नहीं बनेगा, राजा वही बनेगा जो असली हकदार है। ये साइकिल हमें तोड़ना है, ब्रेक दिस डेंजरस साइकिल। तो डिसेंट्रलाइज वर्ल्ड में हर कोई राजा बन सकता है दोस्तों। तो यही थी जानकारी avive वर्ल्ड के बारे में। आपने अभी ज्वाइन किया है, रिसेंटली ज्वाइन किया है, गिफ्ट कार्ड्स अगर यूज नहीं किए हैं तो गिफ्ट कार्ड्स आपके सामने पड़े हैं, ये आपके गिफ्ट बॉक्स में डाल देना, कंफर्म कर लेना, आपकी सोल पावर पचास के से बढ़ जाएगी। समझ गए दोस्तों, ये दोनों न्यूज थी कोरडाओ और avive वर्ल्ड के बारे में। वीडियो अगर अच्छी लगी है तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन दबा देना ताकि ऐसे ही बढ़िया वीडियोस आपको टाइम टू टाइम मिलती रहेंगी। अगर आप मेरा टेलीग्राम चैनल या व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हो या आप मुझे ट्विटर पे फॉलो करना चाहते हो तो इन सब की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो यहीं पर विदा लेता हूं, कल फिर मिलेंगे इसी टाइम पर। Bye bye friends, see you.